हेलो दोस्तों, हमारी आज की वीडियो धात की बीमारी की समस्या से छुटकारा पाने के बारे में है। धात रोग का प्रमुख कारण क्या है? अधिक कामुक और अश्लील विचार रखना, मन का अशांत रहना, अक्सर किसी बात या किसी तरह का दुहक मन में होना, दिमागी कमजोरी होना, व्यक्ति के शरीर में पोषक पदार्थों और तत्वों व विटामिन्स की कमी हो जाने पर, किसी बीमारी के चलते अधिक दवाई लेने पर, व्यक्ति का शरीर कमजोर होना और उसकी प्रतिरोधक क्षमता की कमी होना, अक्सर किसी बात का चिंता करना, पौरुष द्रव का पतला होना, यौन अंगों के नसों में कमजोरी आना, अपने पौरुष पदार्थ को व्यर्थ में निकालना व नष्ट करना, हस्तमैथुन अधिक करना। धात रोग के लक्षण क्या है? मल मूत्र त्याग में दबाव की इच्छा महसूस होना धात रोग का इशारा करती है। लिंग के मुख से लार का टपकना, पौरुष वीर्य का पानी जैसा पतला होना, शरीर में कमजोरी आना, छोटी सी बात पर तनाव में आ जाना, हाथ पैर या शरीर के अन्य हिस्सों में कंपन या कपकपी होना, पेट रोग से परेशान रहना या साफ न होना, कब्ज होना, सांस से संबंधित परेशानी, श्वास रोग या खांसी होना, शरीर की पिंडलियों में दर्द होना, कम या अधिक चक्कर आना, शरीर में हर समय थकान महसूस करना, चुस्ती फुर्ती का खत्म होना, मन का अप्रसन्न रहना और किसी भी काम में मन न लगना इसके लक्षणों को दर्शाता है। धात की बीमारी से बचने के लिए इन चीज़ों का परहेज रखें। ज़्यादा पानी पिएं, तला हुआ भोजन न करें, मांस, मछली, अंडा, काजू, बादाम न खाएं, मन में गलत विचार न रखें, अश्लील चीज़ों से दूर रहें। इस बीमारी को ठीक करने के लिए एक बेहतरीन आयुर्वेदिक दवाई है सफूफ मुकव्वी। सफूफ मुकव्वी कीमती जड़ी बूटियों से तैयार की जाने वाली एक आयुर्वेदिक दवाई है। सफूफ मुकव्वी कई बीमारियों में काम करती है, जैसे चिपचिपा पानी का आना रोकती है, हड्डियों से चटकने की आवाज़ आने को रोकती है, मसाने की गर्मी को ख़त्म करती है, पेशाब के बाद में पेशाब के कतरे जो आते हैं उनका आना बंद करती है, पेशाब में धात का आना बंद करती है, वीर्य को गाढ़ा करती है और ऐसी ही अनेक बीमारियों में लाभकारी है। अगर आप भी सफूफ मुकव्वी लेना चाहते हैं, सफूफ मुकव्वी अमेज़न पर भी उपलब्ध है, या हमसे सफूफ मुकव्वी लेने के लिए हमारे दिए हुए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं।